आज हम इस वीडियो में जानेंगे तीन को तीन बार लिखने पर उत्तर तीस कैसे आए। यानी कि तीन को आपको तीन बार लिखना है, तीन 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 और उत्तर कितना तीस। तो ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? क्या आप ये आंसर ला सकते हो? तो कोशिश कीजिएगा, हम भी यहाँ पर कोशिश करते हैं, बाकी ये आंसर सौ परसेंट आ जाएगा। तो ये संख्याओं का खेल होता है, हमें ये खेल खेलना है और इस खेल को हमें जीतना है, इसका आंसर तीस ला करके। तो आंसर तीस अपन कैसे ला सकते हैं? तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि ये जो तीनों तीन है इनको आप ऐसे मल्टीप्लाई कर सकते हो, गुणा कर सकते हो। गुणा करेंगे तो तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, मतलब तीस नहीं आया और हमारे तीनों तीन भी काम में आ चुके हैं। अब हम और कोई नंबर काम में नहीं ले सकते, मतलब हम यहाँ पर तीस नहीं ला पाए। दूसरा तरीका अपनाते हैं, तो हम क्या कर सकते हैं, हम तीनों तीन को यहाँ पर क्या कर सकते हैं, जोड़ भी सकते हैं। तीनों तीन को अगर अपन जोड़ेंगे ना तो तीन और तीन छह और तीन नौ ही आएगा यहाँ पर, मतलब इसका आंसर अब भी हम यहाँ पर नहीं ला पाए। तो फिर अपन यहाँ पर क्या कर सकते हैं, एक फैक्टोरियल का जो यूज है वो हम यहाँ पर ले सकते हैं। और फैक्टोरियल का यूज लेने का मतलब ये होता है, समझेंगे फैक्टोरियल क्या होता है। चार का जो फैक्टोरियल होता है ना वो किसके इक्वल होता है, वो होता है चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, मतलब इसका आंसर होता है चार तीन बारह और बारह दूनी चौबीस। इसी प्रकार से हम यहाँ पर तीन का फैक्टोरियल यूज में ले सकते हैं और तीन का जो फैक्टोरियल है ना वो किसके बराबर होता है, तीन इंटू दो इंटू एक, यानी कि छः के बराबर होता है। तो हम यहाँ पर फैक्टोरियल को यूज में लेंगे, तो हम यहाँ पर लिखेंगे तीन का फैक्टोरियल गुणा तीन का फैक्टोरियल और माइनस तीन का फैक्टोरियल, ठीक है। अब तीन का फैक्टोरियल कितना होता है, छः गुणा छः और इसका भी छः। छः को छः से गुणा करने पर आंसर कितने आते हैं, छत्तीस, और छत्तीस में से आप छः कम कर देंगे तो कितने आ जाएंगे, तीस। तो इस तरह से हम इसका आंसर तीस ला सकते हैं। इसका आंसर हम एक दूसरे तरीके से भी तीस ला सकते हैं, वो भी देखिए वो कैसे कि हम दो तीन को एक साथ लिख लें, ऐसे एक दो, और इसमें से हम एक तीन आराम से इसे माइनस कर दें तो तैंतीस में से एक तीन चला जाएगा ना, तो कितना बचेगा, तीस। तो इस तरह से भी आप आसानी से इसका आंसर तीस ला सकते हो। तो आपको गणित की संख्याओं का यह जादू कैसा लगा, अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।